फ्रेंट्स वीडियो को स्टार्ट करने से पहले छोटा सा इंस्रेक्शन है आपके लिए वैस्ट टेक्स्ट बुक और टेस्स सिरीज फॉर SSEJE और गेट के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक डाला हुआ है थैंक्यू सो मच और चलिए अब हम लोग अपना वीडियो कंटिन्यू करते है तो आईए फ्रेंट्स इस वीडियो में जो हम लोग बात करने वाले हैं वो हमारा जो यूज होगा थर्मो साइफर कुलिंग सिस्टम और यह अगर नाम से यह आपको दिख रहा कुलिंग सिस्टम है और यह बिसिकली आपको यूज किया जाता है इंजन को कूल करने के लिए जहां पर आपका हीट प्रोडूसिंग ज़्यादा होता है या इंजन आपका ज़्यादा हीट होता है देखिए बिसिकली अगर एक बात किया जाए तो जहां पर यह हमारा cooling system thermosyphone यूज होता है यह हमारा multi cylinder engine में या four wheeler जो गाड़िया होती है वहां पर यूज होता है इसका actually होता क्या चीज है कि जब cylinder जो आपका engine के अंदर जो cylinder और जो piston का motion होता है उसके करण continue heat generate होना start हो जाता है और धीरे धीरे heat generation होने के बाद ये इतना ज्यादा heat generation ना हो कि आपका engine access heating में चला जाए उसके चलते आपके क्या parts damage भी हो सकते है तो on and average ऐसा देखा गया है कि normal conditions में जितने आपके engine से heat generate होते हैं उसके करीब 30% जो part है वो आपका heat है वो absorb करने के लिए capable होना चाहिए जो भी आपका cooling system है लेकिन ये आपके काफी सारे factors पर बात होता है जैसे मैंने on and average कहा है इसके अलबा माल लिजी कि आपकी गाड़ी अगर long drive में चल रही है ये long running में है तो वहाँ पर आपका engine क्या है एक्सेस heating होना start हो जाता है तो वहाँ पर कही ना कही हमें क्या है cooling जो system है उसको और ज्यादा effective बनाना पड़ेगा तो उसके लिए भी हमारा कुछ ता कुछ arrangement होना चाहिए तो आईए हम लोग इसी चीज़ पर आज बात करने वाले हैं तो देखिए यहाँ पर ये जो हमारा thermosiphon जो cooling system में उसका एक structure है अगर आप इसको word को break करेंगे तो आपको यहीं पर चीज़े दिख जाएगी thermosiphon मतलब कही ना कहीं heat से link कर रहा है siphon मतलब कहीं ना कहीं tube की बात कर रहा है और जो हमारा cooling system है एक cooling system में देखिए basically होता क्या है आपकी गाड़ी का जो engine है engine के अंदर माल लिजे कि अगर चार cylinder engine है तो यह जो हमारा है यह head से अगर आप देखोगे तो आपको इस तरीके से 4 cylinder दिखेंगे ऐसा ठीक है और यह हमारा जो cylinder जो आपका piston arrangement जो है तो 4 cylinder engine है और यहाँ पर आपका जो भी valve और जो भी आपका attachment हो और अगर हम लोग बात करते तो देखिए होता क्या चीज़ है यह हमारे पर cylinder का arrangement है इसके बाद यहाँ पर fan लगा हुआ है और engine के आगे अगर आप देखते हैं तो एक radiator का arrangement होता है तो यह radiator से जिसके आप लोग पाइप को उपर का cross section हमने बनाय हुआ है और यहाँ अगर आप surrounding से बात करेंगे तो surrounding से आती क्या आती है air जो आती है जो directly क्या होता है यह radiator part से टकराता है और इसके बाद अगर आप लोग बात करेंगे तो यह हमारा water filling port है जहां से हम लोग water fill किया जाता है और यह हमारा lower tank है इसके लावा देखेंगे तो यहाँ पर footer लगा रहता है और header लगा होता है जो कि आपका क्या water को जो pass किया जाता है तो उसके according क्या है water supply को भी क्या कर रहा है adjust कर रहा है किस तरीके से देखिए सबसे पहला चीज़ यहाँ पर fans कि अभी initial condition में आपका fan क्या off रखा गया है ठीक है normal conditions में क्या होता है कि यह जो आपका है यहाँ से आपका key engine continue heat हो रहा है तो यह आपका key engine का wall है अब हमको क्या cooling करने की जरूवत है cooling करने की जरूवत है तो क्या होता है कि यहाँ पर water आपका circulatory chamber है जहाँ से आपका water क्या यह पूरा water आपका भरा हुआ है तो सबसे पहले हमको कही ना कही एक छूर से start करना है, तो यहाँ पर हम लोग start करते हैं, और यहाँ पर जो आपका flow रहा है, तो यहाँ पर आपका flow रहा है क्या hot water, मतलब यहाँ पर आपका hot water flow रहा है, और यह जो आपका hot water है, यह आपका continuous थरीके से आपका flow रहा है, अब hot water यहाँ से pass होते होते क्या होगा, क यह आपका engine का hit तो ले चुका है लेकिन अब क्या इस hot water को हम लोगो क्या cool करना है तो cool करने के लिए हम लोग क्या करते हैं इसके radiator का जो आपका coil होता है उस radiator के coil से हम लोग क्या करते हैं इसको इस तरीके से pass किया जाता है और यहाँ पर जब pass किया जाता है तो यह जो आपका radiator है यहाँ पर जब आपकी गाड़ी running condition में रहती है तो क्या surrounding air जब इस पर strike करता है तो strike करने के बाद क्या होता है कि यह आपका जो air है वो air क्या होती है cool होती है और यहाँ पर जब आपको बाहर वादी जो water है जब यह इस direction में आना start होगा तो यहाँ पर आपको क्या मिलेगा यह आपको मिलेगा cold water यह जो आपको मिलेगा क्या मिलेगा आपको cold water अब देखिए हैं पर एक चीज़ अगर आप लोग बात करते है heat exchanger stripe का तो आपने तीन तरीके का heat exchanger सहाथ पड़ रखा होगा Parleg flow heat exchanger जो कि दोनों flow एक direction में होता है Counter flow heat exchanger जो कि दोनों flow का direction opposite होता है और एक हमारा cross flow होता है जहाँ पर आपका जो heat flow का direction है वो आपका perpendicular मिलेगा तो यहाँ पर जो आपका water का फ्लो है इस condition में और जो air का फ्लो है यहाँ पर मतलब यह आपका hot flood है और यह आपका cold flood है तो कहीं ना कहीं यह जो आपका radiator exam में कई बार पूछा हुआ भी question है कि यहाँ पर जो हम लोग arrangement यूज कर रहे हैं हमारा कौन सा होता है that is the cross flow heat exchanger ठीक है इसके बाद यह वाला जो हमारे पास portion आया हुआ है यहाँ से आपका flow होना start हुआ है flow start होने के बाद क्या होगा यह lower tank से पास हुआ है lower tank से पास होने के बाद finally क्या है कि यहाँ पर जो hot water आई है और यहाँ पर जब water cool हुआ है तो cold water यहाँ पर supply हुआ और cold water supply होने के बाद again क्या होगा फिर से जाएगा cylinder के chamber पे क्या करेगा heat absorb करेगा और यह आपका continuously hot and cooling process आपका continuously चलता जा रहा है दूसरा चीज अगर हम लोग बात करते हैं fan को लेके तो देखे क्या होता है जैसा कि मैंने आपको बताया कि on average ऐसा arrangement होना चीए कि 30% heat को हम लोग normally absorb कर सके उसके अलावा अगर आपकी गाड़ी long drive ते तो वहाँ पर engine की क्या access heating होगी तो उसके according हमको अपना cooling का arrangement भी बढ़ाना होगा तो उस condition में हम लोग क्या करते हैं यह fan को on कर देते हैं fan अगर आपको on होगा कर देते हैं the same automatic system में एक range के बाहर जाएगा तो fan on होने start होगा और जैसी यह fan चलेगा तो क्या होगा आपका कहीं न कहीं force cooling होने start हो जाएगा और यह force cooling होगा तो again आपका क्या cooling system और ज्यादा effective हो जाएगा वो depend करता है condition के उपर कि हमें engine के अंदर कितना cooling देना है और हमारा जो engine है वो कितना cool कर सकता है इसके अलावा हमारे पास यह सब जो चीजे अमारे पास दिख रही है जो water का circulation है water का circulation कितना manage कर पा रहा है इसके अलावा हम लोग water के अंदर कुछ coolant भी use करते हैं वो भी आपका एक तरह का effective होता है तो यह हमारा thermosiphon cooling system है तो यहाँ पर आपको चीज clear हुआ होगा हमारा यह जो cylinder का block हो गया और जो हमारा slender है और तो यह आपका जो portion है overall आपका क्या है engine के अंदर जो cooling करने का process है वो आपको कही न कहीं क्या है thermosiphon cooling system use किया जा रहा है तो ठीक है friends I hope आपको यह video clear हुआ होगा और यहाँ से ही जो cooling system की हमने बात की है multi slider engine के लिए यह आपको clear हुई होगी ठीक है thank you very much for watching this video friends इस video को like करिए जादा से जादा friends के साथ share करिए और इस channel को subscribe करना ना भूले और bell notification ज़रूर प्रेस करिएगा जिसे जो भी latest video अभी आ रहे है और जो भी आपके videos upload हो रहे है वो आप तक पहले पहुँचे और friends हमारा telegram channel भी है जिसको आप join कर सकते हैं जिसका link नीचे आपको description में और first comment box में मिल जाएगा तो ठीक है friends तयारी करते रहे है wish you all the best